गुड आफ्टरनून बेटा। आपने एक reaction balance करने के लिए बोली थी। reaction थी CO2 plus H2O equal to C six H twelve O six plus O two ठीक है? एच टू हम बाद में ले लेंगे। तो ये photosynthesis reaction है, प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया। तो जैसे कि मैंने आपको मेथड बताया था कि हम इसको किसमें ले लेते हैं, बॉक्सेस में ले लेते हैं, CO2 को भी और H2O को, और जो C six H twelve O six है जो कि ग्लूकोज का फॉर्मूला है, और O2 oxygen. ठीक है, अब इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स देखते हैं हम। CO2 में कार्बन के नंबर्स कितने हैं, वन। ठीक है, अब हम प्रोडक्ट्स में भी देखते हैं। प्रोडक्ट्स में कार्बन किसमें है, C six H twelve O six में कार्बन है, तो कितने कार्बन है, सिक्स कार्बन है। ठीक है, उसके बाद हम आते हैं नंबर ऑफ ऑक्सीजन। ऑक्सीजन कितने हैं यहाँ पे O2 में, दो ऑक्सीजन है। ठीक है, और H2O में कितने हैं, एक। तो टोटल नंबर ऑफ ऑक्सीजन कितने हो गए इस साइड, थ्री ऑक्सीजन। और इस साइड हम देखें तो ऑक्सीजन कितने हैं, number of oxygen six plus two, eight oxygen. ठीक है, एट ऑक्सीजन हो गए। फिर हाइड्रोजन देखते हैं, तो हाइड्रोजन यहाँ पे कितने हैं, CO2 में कोई हाइड्रोजन नहीं है, H2O में हाइड्रोजन नंबर्स कितने हो गए, टू हो गए। और इस साइड हम देखें तो हाइड्रोजन किसमें है, C six H twelve O six में है, तो हाइड्रोजन नंबर्स इसमें कितने हैं, ट्वेल्व है। ठीक है, तो बैलेंस कुछ भी इसमें नहीं है, कार्बन बैलेंस नहीं है, ऑक्सीजन बैलेंस नहीं है, हाइड्रोजन भी बैलेंस नहीं है। तो सबसे पहले हम कार्बन को बैलेंस कर लेते हैं। यहाँ कार्बन कितने हैं, सिक्स, यहाँ कितने हैं, वन, तो इसको सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, सिक्स सी ओ टू क्या हो गया हमारा, सिक्स सी ओ टू। तो कार्बन टोटल कितने हो गए, सिक्स। लेकिन अब ऑक्सीजन देखो, ऑक्सीजन कितने हो गए, six into two twelve plus one thirteen. Oxygen कितने हो गए, पहले थ्री थे, अब क्या हो गए, थर्टीन हो गए। इस साइड हमने कुछ करेक्शन नहीं किया है, तो इस साइड हमारे नंबर ऑफ एलिमेंट्स सेम है। उसके बाद हम आते हैं हाइड्रोजन पर। हाइड्रोजन देखो इस साइड कितने हैं, टू, इस साइड कितने हैं हाइड्रोजन, ट्वेल्व। ठीक है, तो टू को ट्वेल्व बनाएँगे तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे हम, सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। तो हाइड्रोजन नंबर्स कितने हो गया हम, ट्वेल्व होगी। किससे मल्टीप्लाई करा, सिक्स से मल्टीप्लाई करा, किसको, एच टू ओ को, ठीक है। तो ऑक्सीजन भी सिक्स से मल्टीप्लाई हो गया, मतलब यहाँ पर सिक्स एच टू हुआ तो ऑक्सीजन नंबर कितने होगी, सिक्स इंटू टू ट्वेल्व और सिक्स एटीन। अब ऑक्सीजन नंबर कितने हो गए इस साइड, एटीन हो गए हैं, ठीक है, सिक्स। और इस साइड ऑक्सीजन नंबर कितने हैं, एट है, ठीक है। अब हम किसको बैलेंस करेंगे, हमारा कार्बन बैलेंस हो चुका है, हाइड्रोजन बैलेंस हो चुका है, अब क्या बचा हमारे पास, ऑक्सीजन को हमें क्या करना है, बैलेंस करना है, ठीक है। तो ऑक्सीजन कैसे बैलेंस करेंगे, तो हम ग्लूकोज के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं करेंगे। किससे बैलेंस करेंगे ऑक्सीजन को, ऑक्सीजन को बैलेंस करेंगे O2 से, ठीक है। तो यहाँ नंबर ऑफ ऑक्सीजन कितने हैं, 18, यहाँ कितने हैं, 8, ठीक है। 8 में से 6 इसमें है, हमें क्या चाहिए, 12, ठीक है। तो 12 करने के लिए हम O2 को किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, 6 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो O2 अगर 6 से मल्टीप्लाई होगा तो सिक्स इंटू टू ट्वेल्व और six eighteen. Total number of oxygen कितने हो गए यहाँ भी, 18, तो प्लस सिक्स ओ टू। तो ये आपकी बैलेंस reaction होगी, six C O two plus six H two equal to six six H twelve O six plus six O two. अगर आपको यही reaction इस साइड आपको वाटर भी चाहिए तो इधर आप 6 मॉलिक्यूल वाटर के बढ़ा दो, तो यहाँ कितने आ जाएंगे, 12 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व एच टू ओ। और इस साइड आपका C six H twelve O six plus six O two, और कितने मॉलिक्यूल वाटर के बढ़ाए हैं, 6 मॉलिक्यूल, तो इस साइड वहाँ ऐड कर दो आप वाटर के molecule six H two. Thank you.